नमस्कार, आप देख रहे हैं Samachar Express, मैं आपके साथ नेहा वर्मा। एंटीलिया मामले के बीच भ्रष्टाचार के आरोपों में फंसे महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल विज को बचाने का राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का प्लान एक बार फिर फेल होता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि 100 करोड़ की वसूली के आरोप पर एनसीपी चीफ शरद पवार ने सोमवार को देशमुख का बचाव करते हुए कहा था कि देशमुख कोरोना पॉजिटिव होने के बाद 6 से 27 फरवरी तक नागपुर में ही थे। इधर पवार के दावे पर सवालिया निशान लगाने वाला एक डॉक्यूमेंट वायरल हो रहा है। इसमें दावा किया जा रहा है कि देशमुख 7 अन्य लोगों के साथ एक प्राइवेट जेट में 15 तारीख को नागपुर से मुंबई गए थे। भाजपा का कहना है कि अगर यह डॉक्यूमेंट सही है तो परमबीर सिंह का दावा भी सही है। बता दें कि यह डॉक्यूमेंट नागपुर की सिल्वर जुबली ट्रैवल लिमिटेड नाम की कंपनी का है। इसमें ऑपरेटर का नाम वीएसआर वेंचर्स प्राइवेट लिमिटेड लिखा है। उड़ान की तारीख 15 फरवरी 2021 है। पर्चे में विमान को उड़ाने वाले कैप्टन का नाम उत्पल कुंडू और राहुल ओबराय है। पैसेंजर की लिस्ट में सबसे ऊपर अनिल देशमुख का नाम लिखा है। उनके अलावा 7 अन्य लोगों के नाम भी हैं। इस मामले में महाराष्ट्र के नेता विपक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने मंगलवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। उन्होंने शरद पवार की सोमवार को की गई प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी जिक्र किया, जिसमें पवार ने कहा था कि देशमुख 6 से 15 फरवरी तक अस्पताल में थे और फिर होम क्वारंटाइन थे। इस पर फडणवीस ने कहा कि हमें देशमुख का एक टिकट मिला है, जिससे साबित होता है कि वे एक प्राइवेट जेट से नागपुर से मुंबई गए थे। वहीं फडणवीस ने कहा कि मुंबई पुलिस का एक मूवमेंट लेटर भी हमें मिला है। इस लेटर के हिसाब से 17 फरवरी को अनिल देशमुख को सह्याद्री गेस्ट हाउस जाना था। दूसरा एक लेटर 24 तारीख का है, जिसमें लिखा है कि अनिल देशमुख सुबह 11 बजे अपने निवास स्थान से मंत्रालय जाएंगे। वे गए कि नहीं गए मैं यह दावा नहीं करूंगा, लेकिन मेरे हाथ पुलिस के ये मैनिफेस्ट लगे हैं। इधर परमवीर सिंह के आरोप पर अब यह भी जानकारी सामने आ रही है कि प्रवर्तन निदेशालय इस पूरे मामले की मनी लॉन्ड्रिंग के एंगल से जांच कर सकता है। उधर एंटीलिया विस्फोटक केस की जांच कर रही राष्ट्रीय जांच एजेंसी को सचिन वझे के पास से एक सीक्रेट डायरी बरामद हुई है।
इस डायरी को वझे ने सीआईयू के ऑफिस में छिपा कर रखा था। बताया तो यह भी जा रहा है कि तकनीक का माहिर होने के बावजूद वझे सीक्रेट बातों का ऑनलाइन रिकॉर्ड नहीं रखता था, बल्कि डायरी में दर्ज करता था। यह डायरी ऑफिस में छिपा कर रखी थी। इस डायरी में पैसों के लेन देन के भी सबूत मिले हैं। इसमें ज्यादातर कैश ट्रांसफर के हैं। इसी मामले में एक बड़ी कार्यवाही करते हुए एएनआई ने कलवा में गिरफ्तार कांस्टेबल विनायक शिंदे के फ्लैट से एक प्रिंटर जब्त किया है। एनआईए को शक है कि इसी प्रिंटर से स्कॉर्पियो से बरामद धमकी वाले लेटर को प्रिंट किया गया था। इस बीच यह जानकारी भी सामने आ रही है कि एंटीलिया केस जल्द सुलझ सकता है। एनआईए को इस केस से जुड़े कई महत्वपूर्ण सबूत मिल चुके हैं कि सूत्रों के मुताबिक सचिन वझे ने अपना गुनाह भी कबूल कर लिया है, लेकिन एनआईए कुछ और पुख्ता सबूत तलाश रही है। वझे की पुलिस कस्टडी 25 मार्च को खत्म हो रही है। इधर यह भी माना जा रहा है कि एनआईए इस केस का खुलासा इससे पहले कर देगी। आपको बता दें कि एएनआई ने एंटीलिया केस के बाद अब मनसुख हिरेन की हत्या का मामला भी अपने हाथ में ले लिया है। एसटीएस इस मामले से जुड़े दस्तावेज एनआईए को सौंप सकती है। हालांकि एटीएस ने इस केस को क्रैक कर दिया है, लेकिन इसलिए एनआईए को इस केस में ज्यादा कुछ नहीं करना है। यहां यह भी बताते चले कि महाराष्ट्र की एंटी टेररिज्म स्क्वाड मुंबई में मनसुख हिरेन की कथित हत्या का केस भले ही सुलझाने का दावा कर रही है, लेकिन अभी भी उसकी छापेमारी बंद नहीं हुई है। एसटीएस टीम ने दमन से एक वोल्वो कार जब्त की है। जांच में सामने आया कि इसका इस्तेमाल मनसुख की हत्या में हुआ था। फिलहाल कार को फोरेंसिक जांच के लिए मुंबई लाया गया है। यह कार दमन के एक बिजनेसमैन की बताई जा रही है। मनसुख की मौत के मामले में एसटीएस ने यह पहली कार बरामद की है। इससे पहले इससे जुड़े एंटीलिया केस में एटीएस ने 5 गाड़ियां जब्त की थी। इनमें 2 मर्सिडीज, एक स्कॉर्पियो, एक प्राडो और एक सरकारी इनोवा शामिल है। सोमवार को अहमदाबाद से एक व्यक्ति को अरेस्ट किया था, जिसने हत्या में इस्तेमाल हुए 11 सिम कार्ड उपलब्ध करवाए थे। इनमें से एक सिम से मनसुख को 4 मार्च की रात 8 बजे से 8:30 बजे तक व्हाट्सएप कॉल करने के लिए इस्तेमाल किया गया था। इससे जुड़े एंटीलिया मामले की जांच करने वाली एनआईए टीम को यह पता चला कि इस साजिश में सचिन वझे और मनसुख हिरेन के अलावा 11 लोग शामिल थे।
इनमें से कुछ रिटायर्ड और कुछ मौजूदा पुलिसकर्मी हैं। जल्द ही उनकी गिरफ्तारी हो सकती है। दूसरी ओर एटीएस मनसुख के 4 मार्च को लापता होने से लेकर 5 मार्च को मुंब्रा के रेती बंदर स्थित खाड़ी में उनकी लाश मिलने तक की एक एक कड़ियों को जोड़ने में जुटी हुई है। एटीएस की जांच में सामने आया कि हत्या में इस्तेमाल सिम कार्ड अहमदाबाद की एक फैक्ट्री में काम करने वाले कुछ लोगों के नाम पर है। इस फैक्ट्री ने 30 से 40 कर्मचारियों को सिम कार्ड की सुविधा दी हुई है। जांच में पता चला कि इन सिम कार्ड का इस्तेमाल मनसुख की हत्या और उद्योगपति मुकेश अंबानी के घर के बाहर विस्फोटक से भरी स्कॉर्पियो पार्क करने की साजिश रचने के लिए किया गया था। मुंबई एटीएस और गुजरात पुलिस की टीम ने इस मामले में अहमदाबाद, पालनपुर और कच्छ के बाकद देव में छापेमारी की और इस फैक्ट्री तक पहुंची। गिरफ्तार किया गया व्यक्ति फैक्ट्री का मालिक बताया जा रहा है। हालांकि एटीएस अभी इसकी पुष्टि नहीं कर रही है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार इस मामले में गिरफ्तार पूर्व कांस्टेबल विनायक शिंदे ने खुलासा किया कि मनसुख की हत्या की प्लानिंग 2 मार्च को शुरू हो गई थी। वजह के कहने पर ही उसने मनसुख को रास्ते से हटाया। जेल से पैरोल पर आने के बाद उसके पास काम नहीं था। वह वजह को पहले से जानता था। वजह ने उसके परिवार की देखरेख का पूरा भरोसा दिया। साथ ही कहा था वह अधिकारियों से बात करके उसकी परोल बढ़वाता रहेगा।
ब्रेकिंग न्यूज, रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।